हाई फ्रेंट्स मानी मेंकट 2307 में आपका भरे दिल सहोगा था जैसे के देख पार है वो माल्टी वेगर पावर टेंजिशन्स कॉम्पनी है लाइकली एनूंस किया है बोनस शेयर का अफटर 4.75 पर इकुईटी शेयर के हिसाब से बेस्ट डेविडेंड पेइंग स्टॉक है ग्रीड कोर्पोरेशन इंडिया लिमिटेड स्टॉक का नाम है स्टॉक 90 परसेंट का रिटन दिया है थ्री एर्स में और ओवर दे वान डिकेड में 200 परसेंट का पॉजिटिवली रिटन दिया है स्टॉक देख सकते हैं आंसोलिडेट फाइनेंशियल रेजल्ट अपका अपका प्राइबेट प्लेशमेंट भी हो सकता है इसमें डेविडेंट बोनास और फंडेज तीनों का तीनों नियोज स्टॉक में देखना को मिल रहा है एप्रूपल अब शेयर होल्डर का अभी तक पिंडिंग है डेविडेंट 4.75 पर इकुईटी शेयर के जब से मिलेग और कॉम्पनी फिक्स्ट रेकॉर्ड डेट किया है आठ अगस्ट को कॉम्पनी का डिकलेर किया है सक्सेस्फुल बाइडर अंडर दे तारी बेस्ट कॉमिनिटिव बाइडिंग्स तो पोजेक्ट है एस्टबलिश्मेंट नियो 765 400 किलो वल्ट का पूलिंग स्टेशन बाद अंधरापुदिश में होगा पचीस सो मेगावाट प्रॉम अनन्थपूरम टू कुर्णूल तक जाये गए तीसरा फ्राइडे देख सकते हो कि 3% आप में गया हुआ था और हाई जो गया था प्रिबियस क्लोज हुआ है 250 पे और इंटरेट हाई गया था 261 में तो ऐसे स्ट स्टेर क्या है कि फ्यूचर में आने वाला बहुत ज़्यादर रिक्वर्मेंट क्योंगे थार्माल पावर का सबसे ज्यादा क्राइसी इंडिया में देखने को मिल रहा है पूरा पावर सेक्टर एक स्ट्रागलिंग मोट से गुजर रहा है तो उस टाइम पे अगर इतना ब